नमस्कार साथियों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको CET graduation level paper का सॉल्यूशन अधीनस्थ बोर्ड की ऑफिशियल आंसर की के साथ बताऊंगा। तो वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आपसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप CET graduation level और ट्वेल्थ लेवल का ऑफिशियल सिलेबस देखना चाहते हैं तो उन दोनों वीडियोज़ के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप उन दोनों वीडियोज़ को एक बार जरूर देख लेना। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर एक इस प्रकार है कि निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक कार्यकर्ता संबंधित देशी रियासत से सुमेलित नहीं है, वो हमें बताना है। तो ऑप्शन नंबर एक के अंदर दिया गया है कृष्णदत्त पालीवाल धौलपुर, ये सही हो जाएगा। सी के अंदर दिया गया है मथुरा दास माथुर मारवाड़, ये भी सही है। क्वेश्चन नंबर एक के लिए जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हरिमोहन माथुर करौली, ये राजनीतिक कार्यकर्ता और देशी रियासत है वो सम्मिलित नहीं है, यही हमें क्वेश्चन के अंदर पूछा गया था। तो क्वेश्चन नंबर एक का बी ऑप्शन है वो आपका सही आंसर रहेगा। सेकंड है क्वेश्चन नंबर दो कि भरतपुर राज्य प्रजा संघ की स्थापना हुई थी। तो यहाँ पे हमें पूछा गया कि प्रजा संघ की स्थापना, तो क्वेश्चन नंबर दो के लिए आपका बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी इसके लिए सही आंसर रहेगा उन्नीस सौ अट्ठाईस। अगर हमें यहाँ पे भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना पूछा जाता तब अपना सी ऑप्शन सी हो जाता, यानी भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना तो उन्नीस सौ अड़तीस में हुई थी, लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि भरतपुर राज्य प्रजा संघ की स्थापना कब हुई थी, तो इसके लिए जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा उन्नीस सौ अट्ठाईस, इसके लिए अपना सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। तो इसमें पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे। तो क्वेश्चन नंबर तीन के लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी विलियम ईडन इसके लिए सही आंसर रहेगा। मेजर बर्टन आपके कोटा के हो जाएंगे, बाकी दो आपको कमेंट करके बताने हैं कि ये कहाँ के पॉलिटिकल एजेंट थे। दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होगी, प्रजामंडल हो गया, इनसे हर बार एक क्वेश्चन है वो जरूर आता है। तो इन दोनों टॉपिक में आपके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। किसी भी एग्जाम में प्रजामंडल और इनसे संबंधित कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित, तो आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब है वो एक बार जरूर कर लेना। तो इस क्वेश्चन नंबर तीन के लिए अपना सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी विलियम ईडन है वो जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान। तो क्वेश्चन नंबर चार है, भारत के किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित है वो किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर चार के लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी लॉर्ड कैनिंग के समय ये अधिनियम पारित किया गया था। क्वेश्चन नंबर पाँच है, अठारह सौ अठारह ईस्वी के अंदर कंपनी की ओर से राजपूत राज्यों से संधि करने वाला अधिकारी कौन था। तो इसके लिए आपका डी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी चार्ल्स मेटकॉफ है, इसके लिए सही आंसर रहेगा। तो यानी क्वेश्चन नंबर पाँच का आपका डी ऑप्शन है सही रहेगा। फिर है क्वेश्चन नंबर छः, हटुंडी अजमेर में गांधी आश्रम की स्थापना किसके द्वारा की गई थी। तो क्वेश्चन नंबर छः के लिए आपका बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी हरिभाऊ उपाध्याय के द्वारा हटुंडी आश्रम की स्थापना है वो अजमेर के अंतर्गत की गई थी।
क्वेश्चन नंबर सात है, विजय सिंह पथिक ने किस समाचार पत्र के माध्यम से बिजोलिया किसान आंदोलन का प्रचार पूरे भारत में कर दिया गया था? तो ये दोस्तों आपका समाचार था। क्वेश्चन नंबर सात के लिए डी ऑप्शन से हो जाएगा, यानी प्रताप समाचार के माध्यम से ये प्रचार प्रसार है वो पूरे भारत में किया गया था। तो बिजोलिया किसान आंदोलन से हर बार कोई ना कोई एग्जाम के अंतर्गत एक क्वेश्चन है वो जरूर आता रहता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। इसके अंतर्गत हमें कथन दिए गए हैं और हमें ध्यानपूर्वक पढ़ के फिर उनमें से जो सही है वो हमें बताना है। ए ऑप्शन दिया गया है, कथन ए दिया गया है कि उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध में मेवाड़ में देश हितैषिणी सभा है, इसकी स्थापना की गई थी और इस सभा का मुख्य उद्देश्य है वो समाज सुधार था। तो क्वेश्चन नंबर आठ के लिए आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी हमें जो दोनों कथन दिए गए वो दोनों कथन ही सही है। क्वेश्चन नंबर नौ है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज व जोधपुर राज्य की संयुक्त सेना को किसने पराजित किया था? तो हम सभी जानते हैं कि क्वेश्चन नंबर नौ के लिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी ठाकुर कुशाल सिंह ने पराजित किया था। दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से आपका दूसरा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित ठिकानों में से किसने चौरी कर है वो लगाया था? तो क्वेश्चन नंबर दस के लिए आपका डी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी बिजोलिया ठिकानेदार ने चौरी कर है वो लगाया था, ठीक है, और ठिकानेदार था कृष्ण सिंह। ये दोस्तों बिजोलिया से संबंधित आपके अभी तक दो क्वेश्चन आ चुके हैं और इसके अलावा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में से दो क्वेश्चन आ चुके हैं, दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके टॉपिक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, महण सर प्रसिद्ध है, तो ये हम सभी जानते हैं कि सोने की चित्रकारी के लिए आपका महण सर प्रसिद्ध हो जाएगा। ये कहाँ पे, ये आपको कमेंट करके बताना है, झुंझुनू के अंदर ये कहाँ पे है वो आपको कमेंट करके बताना है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह के लिए आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है कि शिक्षा संत के रूप में प्रसिद्ध है स्वामी केशवानंद का जन्म कहाँ हुआ था? तो क्वेश्चन नंबर बारह के लिए आपका बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी मंगलूना गांव इसके लिए सी आंसर रहेगा। फिर है क्वेश्चन नंबर तेरह, भारतीय लोक कला मंडल संस्था कहाँ पे स्थित है वो हमें बताना है, किस जिले के अंतर्गत है। तो क्वेश्चन नंबर तेरह के लिए ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी उदयपुर इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, कार्तिक महीने में चंद्रभागा पशु मेला राजस्थान में किस स्थान पर आयोजित किया जाता है? तो यह झालरापाटन झालावाड़ के अंतर्गत ही आयोजित किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर चौदह के लिए बी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, चित्तौड़गढ़ स्थित विजय स्तंभ पर पहला स्मारक डाक टिकट कब जारी किया गया था? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह के लिए बी ऑप्शन सही रहेगा, यानी उन्नीस सौ उनचास के अंतर्गत इन विजय स्तंभ के ऊपर डाक टिकट जारी किया गया था। क्वेश्चन नंबर सोलह है, अकबर द्वारा निर्मित शुक्र तालाब किस जिले के अंतर्गत है? तो ये आपका नागौर में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह कि लोद्रवा प्रसिद्ध है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह के लिए आपका ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी जैनियों के लिए प्रसिद्ध आपका स्थल रहेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, साहिबदीन नामक चित्रकार को मेवाड़ के किस शासक का संरक्षण प्राप्त था? वो शासक का नाम हमें बताना है। तो अठारह के लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी महाराणा जगत सिंह फर्स्ट इसके लिए सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, फलकूबाई का संबंध किस नृत्य से है? तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस के लिए बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी चरी नृत्य से इनका संबंध हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र जो हमें दिए गए इन तीनों में से अलग है? तो क्वेश्चन नंबर बीस के लिए ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी खड़ताल है वो तीनों वाद्य यंत्रों से अलग एक वाद्य यंत्र है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्नलिखित में से किस षड्यंत्र केस में प्रताप सिंह बारहठ को कारावास दिया गया था? तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस के लिए डी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी बनारस जो षड्यंत्र मुकदमा है उनके तहत प्रताप सिंह बारहठ को कारावास की सजा वो दी गई थी। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्नलिखित में से कौन सा आभूषण और मानव अंग है वो सुमेलित नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर बाईस के लिए सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी रमझोल जो हमें कलाई दी गई है वो ऑप्शन सही नहीं है, बाकी तीनों ऑप्शन क्या हो जाएंगे, सही आंसर रहेंगे। फिर क्वेश्चन नंबर तेईस है, श्रीधर अंधारे ने को किस शैली चित्र शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय दिया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर आपका ये तेईस है, इसके लिए बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी देवगढ़ शैली को प्रकाश में ये लाए थे। तो क्वेश्चन नंबर तेईस के लिए बी ऑप्शन आपका सी आंसर रहेगा। फिर दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौबीस है, एक तरफ हमें कुल देवी दी गई है, दूसरी तरफ हमें इनकी जाति दी गई है। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस में ए में हमें दी गई है करणी माता, तो इनका संबंध हो जाएगा चारण से, तो यानी पहले के अंतर्गत आपका चार आएगा, तो ये आपके तीन ऑप्शनों के अंदर दिया गया है। फिर है सकराई माता जो कि है खंडेल वालों की, फिर है आई माता ये है सिरवी जाति की, और नारायणी माता है नाई जाति की। इनको आपको अभी वीडियो को पॉज करके आराम से मैच कर लेना है। और मैं आंसर बता दूं, इन चारों का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी चॉइस के लिए आपका सी नंबर ऑप्शन सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस है कि बातारी फुलवारी कितने खंडों के अंदर विभक्त है? तो ये आपकी चौदह खंडों के अंतर्गत विभक्त है, यानी कि क्वेश्चन नंबर पच्चीस का सी ऑप्शन है वो सही रहेगा। फिर है क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, इसके अंतर्गत हमें बोला गया है कि गोविंद देव मंदिर जयपुर, मदन मोहन मंदिर करौली का संबंध किस संप्रदाय से है? तो क्वेश्चन नंबर छब्बीस के लिए डी ऑप्शन सही रहेगा, यानी इनका संबंध है वो गौड़ीय संप्रदाय से रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, केसरी बारठ ने चेतावनी राचुंगटिया किसको संबोधित करके लिखा था? तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा महाराणा फतेह सिंह। दोस्तों बारठ परिवार से भी आपके दो क्वेश्चन है वो पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो सत्ताईस के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी है वो सही रहेगा।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, जोधपुर का महामंदिर किसका उपासना स्थल है? तो अट्ठाईस के लिए आपका डी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी नाथ संप्रदाय का उपासना स्थल है जोधपुर का महामंदिर। फिर दोस्तों हम सभी का फेवरेट क्वेश्चन आ चुका है। क्वेश्चन क्या है कि भंडार क्या है, ये तो आप सभी जानते हैं, किसी का गलत नहीं होगा। यानी कि जो विवाह पर भोजन का आयोजन किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, भंडार बोलते हैं, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन नंबर तीस है, निम्न में से कौन सा युग्म है वो सुमेलित नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर तीस के लिए डी ऑप्शन सी हो जाएगा, पृथ्वीराज विजय चंद्रबरदाई, यह आपका सही नहीं है। पर चंद्रबरदाई की तो क्या है, पृथ्वीराज रास है। पृथ्वीराज विजय किसकी है, यह आपको कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस कि मुक्ति नामक जो कवि संग, कविता संग्रहालय है वो किसकी है ये रचना, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस के लिए बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी मिठेश मिरोही की ये आपकी रचना हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, भील जनजाति के पुरुष कमर पर जो वस्त्र लपेटते हैं उसे क्या कहते हैं? तो इसके लिए डी ऑप्शन सी हो जाएगा, इसे हम खोयतू बोला जाता है। फिर है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, चार हाथों वाला लोक देवता किसे कहा जाता है? तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस के लिए ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी एकलाजी को चार हाथ वाला लोक देवता कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि सांप्रदायिक सौहार्द के प्रतीक काजी हमीदुद्दीन नागरी नागौरी किस सूफी सिलसिले के थे? तो क्वेश्चन नंबर है ये आपका है चौंतीस, तो इसके लिए आपका डी ऑप्शन है वो सही आंसर रहेगा। फिर है क्वेश्चन नंबर पैंतीस की मलिक शाह की मस्जिद है वो कहाँ पे है? तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस के लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, ये आपकी कहाँ पे हो जाएगी, जालोर के अंतर्गत इसका सी आंसर रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि यदि भारतीय मानक समय है उसको निर्धारित करने वाली जो देशांतर रेखाएं हैं इसको अगर हम प्रधान रेखा का दर्जा दे दें, प्रधान देशांतर का दर्जा दे दें, तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का देशांतर क्या हो जाएगा? ये दोस्तों थोड़ा जो लॉजिकल क्वेश्चन होता है उस टाइप का क्वेश्चन है, डायरेक्ट फैक्ट नहीं पूछा गया, फैक्ट्स के बाद में आपको इसको थोड़ा कैलकुलेशन करके निकालना था। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर हो जाएगा छत्तीस और इसके लिए जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, यानी साढ़े सतानवे डिग्री पूर्व इसके लिए सही आंसर रहेगा। फिर है क्वेश्चन नंबर सैंतीस है कि भारत में शुष्क कृषि की जाती है, कहाँ पे की जाती है? तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस के लिए आपका बी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, यानी पैंतीस सेंटीमीटर से पिचहत्तर जो सेंटीमीटर वर्षा क्षेत्र है वहाँ पे शुष्क कृषि की जाती है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, भारत को पंद्रह कृषि जलवायु प्रदेशों में किसने बांटा है? तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस के लिए आपका ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी इसे योजना आयोग ने पंद्रह भागों में बांटा है। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, भारत की प्रथम जैतून रिफाइनरी राजस्थान में कहाँ पे है? तो इसके लिए लूणकरणसर आपका एकदम सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चालीस है कि भारत में सर्वाधिक रागी उत्पादन राज्य कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर चालीस के लिए आपका डी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी इसके लिए कर्नाटक आपका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकचालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थानांतरित कृषि क्षेत्र है वो सुमेलित है नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस के लिए आपका डी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कुमारी मध्य प्रदेश, ये ऑप्शन आपका सही नहीं है। फिर है क्वेश्चन नंबर बयालीस, पार्क स्ट्रीट है वो कहाँ पे स्थित है? तो आपके भारत और श्रीलंका के मध्य, ठीक है, भारत और श्रीलंका के मध्य ये पार्क स्ट्रीट वो स्थित है। क्वेश्चन नंबर तियालीस है, निम्नलिखित में से कौन सी सतपुड़ा श्रृंखला का भाग नहीं है? यानी जो पहाड़ी में दी गई है उनमें से सतपुड़ा का भाग कौन से नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर तियालीस के लिए सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी बारनेर है वो सतपुड़ा श्रृंखला का भाग नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, भारत के किस राज्य में कुल क्षेत्रफल में वनों का क्षेत्रफल प्रतिशत है वो सर्वाधिक है? ये आपको ऑप्शन दिए गए, इनमें से बताना है। तो चौवालीस के लिए सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी इसके लिए मिजोरम सही आंसर रहेगा। फिर है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है कि शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? दोस्तों एसएससी के दो तीन इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि इसके अंदर हमसे वो पूछे गए यानी रिपीट किए गए एसएससी के फेवरेट क्वेश्चन, उनमें से एक ही है शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो इसके लिए जो 45 के लिए ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कावेरी नदी के ऊपर इसके सही आंसर हो जाएगा। फिर है क्वेश्चन नंबर छियालीस है कि निम्नलिखित में से राजस्थान के किन जिलों में जो हमें समूह है में ये जिलों के समूह दिए गए इनमें से हमें बताना है कि कछारी मृदा कहाँ पाई जाती है। तो क्वेश्चन नंबर छियालीस के लिए ई ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी इसके लिए भरतपुर और धौलपुर आपका सही आंसर रहेगा। ए ऑप्शन क्वेश्चन नंबर छियालीस के लिए आपका ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है कि जनगणना 2011 के अंतर्गत राजस्थान में जो लिंगानुपात है वो क्या है वो हमें बताना है। तो सैंतालीस के लिए आपका ए ऑप्शन सी हो जाएगा, जो यानी राष्ट्रीय लिंगानुपात है कितना है नौ सौ तियालीस है, ठीक है, और राजस्थान का लिंगानुपात है वो कितना है नौ सौ अट्ठाईस है। अब इन हमें पूछा गया है कि इन दोनों में अंतर कितना है, तो इन दोनों में पंद्रह पॉइंट का अंतर है। तो यानी कि जो राजस्थान का लिंगानुपात है वो राष्ट्रीय लिंगानुपात से पंद्रह कम है। तो इसके लिए सैंतालीस के लिए ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़चास है कि 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की संख्या का प्रतिशत कितना है? तो अड़चास के लिए आपका सी ऑप्शन सही रहेगा, यानी साढ़े तेरह प्रतिशत सी आंसर रहेगा। फिर है ईसरदा बांध परियोजना किन जिले में निर्मित किया गया है? तो ईसरदा बांध है वो आपका टोंक और सवाई माधोपुर के अंतर इसका सी आंसर। क्वेश्चन नंबर पचास है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थलाकृति और इसकी जो स्थिति है वो सही सम्मिलित नहीं है, वो हमें बताना है। तो उड़िया का पठार माउंट आबू सही है, बाकर के पहाड़ी है ये पूर्व सिरोही हो जाएगा, बोराट का पठार कुंभलगढ़ और गोमुदना के मध्य, ये भी आपका सही आंसर है। तो यानी पचास के लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी लसाड़िया का जो पठार है वो राजसमंद में नहीं है, ये कहाँ पे है उदयपुर, इसका लिए सी आंसर हो जाएगा। तो पचास के लिए सी ऑप्शन आपका सही रहेगा।
क्वेश्चन नंबर इक्यावन है कि राजस्थान में निम्नलिखित में से किन जिलों में इनसेप्टिसोल मृदा है वो पाई जाती है? तो क्वेश्चन नंबर इक्यावन के लिए आपका बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी पाली, भीलवाड़ा और सिरोही, इसके लिए आपका सही आंसर रहेगा। तो इक्यावन के लिए आपका बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर बावन है, कौन सा खनिज और खनन क्षेत्र है वो सही नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर बावन के लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी तांबड़ा काला गुमान है, ये ऑप्शन आपका सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है कि शेरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में है? तो ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तिरपन के लिए बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी बारह के अंतर्गत इसके लिए सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौपन है, राजस्थान का सबसे बड़ा कृषि जलवायु प्रदेश कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर चौपन के लिए बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी अति शुष्क आंशिक सिंचित क्षेत्र, जिसको हम फर्स्ट सी भी बोलते हैं। तीन जिले इसके अंतर्गत आते हैं, जैसलमेर है एक आपका, चूरू हो जाएगा और बीकानेर इसके लिए सही आंसर है रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचपन है, बीठड़ी पवन ऊर्जा परियोजना राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर पचपन के लिए डी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी जोधपुर इसके लिए आपका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन है कि राजस्थान में निम्नलिखित में से जो जिले दिए गए हैं उनका जनसंख्या घनत्व है सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से कम है, वो हमें बताना है। तो छप्पन के लिए आपका बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी जैसलमेर, बाड़मेर और बीकानेर इसके लिए सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन की। तो यह राजस्थान में राज्य पर्यावरण नीति किस वर्ष है वो घोषित की गई थी? तो सत्तावन के लिए बी ऑप्शन सी हो जाएगा, जल नीति पर्यावरण नीति 2010 के अंतर्गत ही आपकी घोषित की गई थी। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है कि राजस्थान के किस भाग में सर्वाधिक मक्के का उत्पादन होता है? तो ये हो जाएगा आपका दक्षिणी और दक्षिणी पूर्व, यानी मेवाड़ और आपका झालावाड़ साइड का ये क्षेत्र रहता है, वहाँ पे आपकी ये मक्का है, इसका उत्पादन किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठावन के लिए ए ऑप्शन है सही आपका आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनसठ है कि 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के किस जिले में न्यूनतम ग्रामीण लिंगानुपात है वो आपको बताना है। तो सबसे कम न्यूनतम लिंगानुपात जिस जिले का है वही आपका आंसर हो जाएगा। तो यानी इसके लिए आपका डी ऑप्शन सही रहेगा, यानी धौलपुर सही आंसर रहेगा। फिर साठ नंबर क्वेश्चन है, खस की घास मुख्य रूप से राजस्थान में पाई जाती है। तो साठ के लिए ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी भरतपुर और टोंक वन विभाग में ये खस घास है वो पाई जाती है, जो कि इत्र के काम आती है। क्वेश्चन नंबर इकसठ है कि राजस्थान में नगर पालिका अध्यक्ष के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पर विचार करने के लिए किसी बैठक के गठन के लिए गणपूर्ति उसमें मतदान के हकदार व्यक्तियों की कुल संख्या।
कितनी होगी? तो इकसठ के लिए ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी तीन बट्टा चार, यानी तीन चौथाई इसके लिए सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बासठ है, राजस्थान विधानसभा के प्रथम प्रॉम्प्ट स्पीकर है वो कौन थे? तो क्वेश्चन नंबर बासठ के लिए ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी महाराव संग्राम सिंह इसके लिए आपका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा एक समिति के सिफारिश पर की जाती है जिसमें कौन शामिल नहीं होता, ठीक है। तो राज्य मानवाधिकार आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो आपके मुख्यमंत्री हो जाएंगे, फिर विधानसभा अध्यक्ष इसके सदस्य होंगे, विधानसभा प्रतिपक्ष का इसमें विपक्ष का नेता भी होता है, लेकिन राज उच्च जो न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश होता है वो इसके अंतर्गत शामिल नहीं है। तो यानी क्वेश्चन नंबर तिरसठ के लिए आपका डी ऑप्शन है सी आंसर रहेगा। फिर एक क्वेश्चन नंबर चौंसठ है कि राजस्थान राज्य सूचना आयोग सूचना नहीं देने पर अधिकतम कितनी राशि का जुर्माना है वो लगा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर चौंसठ के लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी पच्चीस हज़ार इसके लिए सही आंसर रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, राजस्थान में वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसके लिए जो आपके सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पैंसठ के लिए आपका ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी के के गोयल। दोस्तों राजस्थान में किसी भी आयोग के अध्यक्ष से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसमें के जरूर आता है, जैसे के के गोयल है और ये एस के घोष है, के यहाँ पे भी आ गया, ये आरपीएससी के पहले अध्यक्ष है। तो इस प्रकार आप थोड़ा सा एक हिंट है वो रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर छियासठ है कि राजस्थान में नियोजन विभाग की स्थापना वो कब की गई थी? तो क्वेश्चन नंबर छियासठ के लिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ तिरपन इसका सही आंसर रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर सड़सठ है कि कथनों को ध्यानपूर्वक हमको पढ़ना है, फिर इनका जो सही आंसर है वो बताना है कि टीकाराम पालीवाल राजस्थान में एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री है जो उप मुख्यमंत्री भी रहे। फिर सेकंड ऑप्शन है हरिशंकर भाभड़ा राजस्थान में अब तक सबसे लंबे समय तक उप मुख्यमंत्री भी रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर सड़सठ के लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी जो हमें दोनों कथन दिए गए हैं वो दोनों कथन है सही है। फिर क्वेश्चन नंबर अड़सठ है कि राजस्थान लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2011 के अंतर्गत प्रथम अपीलीय प्राधिकारी के निर्णय के विरुद्ध कितने दिन में द्वितीय अपीलीय प्राधिकारी को अपील की जा सकती है? तो अड़सठ के लिए डी ऑप्शन सी रहेगा, यानी साठ दिन के अंतर से दूसरे अपीलीय प्राधिकारी को हम अपील कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में राज्यपाल पदेन कुलापति होते हैं, तो किन के कुलापति होते हैं? तो क्वेश्चन नंबर इसके लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी राजस्थान के समस्त राज्य विश्वविद्यालयों के, ठीक है, राज्य विद्यालयों के रहेंगे, केंद्रीय विद्यालयों के ये कुलाधिपति नहीं होते हैं, तो यानी राजस्थान के समस्त राज्य विश्वविद्यालयों के, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर है कि निम्न में से राजस्थान के किस मुख्यमंत्री के काल में सर्वाधिक बार है वो राष्ट्रपति शासन लगा था? तो पहली बार तो मोहनलाल सुखाड़िया के समय लगा था और सबसे ज़्यादा बार है वो भैरोसिंह शेखावत के टाइम में ये दो बार है वो आपका राष्ट्रपति शासन है वो ठीक है लगा था। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, निपुण भारत मिशन क्रियान्वित किया जा रहा है तो ये आपका शिक्षा मंत्रालय के द्वारा निपुण भारत मिशन है वो चलाया जा रहा है। तो इकहत्तर के लिए ए ऑप्शन आपका सी आंसर रहेगा। बात करें क्वेश्चन नंबर बहत्तर की कि एक रुपये नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं, ठीक है, एक रुपये नोट हो सिक्का हो उसके अंतर्गत किसके होंगे? सचिव के होंगे, वो भी किसका? वित्त मंत्रालय के। बाकी जो भी दोस्तों आपके बड़े नोट होते हैं उनके अंतर्गत या आपके गवर्नर आरबीआई के हस्ताक्षर होते हैं, लेकिन एक रुपये का जो नोट और सिक्का होता है उसके अंतर्गत सचिव वित्त मंत्रालय के हस्ताक्षर होते हैं। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, ई श्रम पोर्टल का उद्देश्य है, तो ए ऑप्शन सी हो जाएगा, असंगठित कामगारों का एक जो राष्ट्रीय डाटाबेस बनाना इसका उद्देश्य है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो इसके लिए सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी एन के सी इसके लिए सी आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर है कि राष्ट्रीय केसर मिशन निम्नलिखित में से किसकी उपयोजना के रूप में लॉन्च किया गया? तो क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर के लिए आपका डी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी राष्ट्रीय कृषि विकास योजना सी आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, प्लांट इकोनॉमी फॉर इंडिया पुस्तक है वो किसने लिखी थी? तो छिहत्तर के लिए ए ऑप्शन आपका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में हरित क्रांति से संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर सतहत्तर के लिए आपका बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी उच्च उत्पादकता किस्में के बीज है वो आपके हरित क्रांति से संबंधित आपका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, बहुआयामी गरीबी सूचकांक की अवधारणा किस वर्ष से शुरू की गई थी? तो क्वेश्चन नंबर अठहत्तर के लिए आपका ए ऑप्शन सही रहेगा, यानी 2010 के अंतर्गत शुरू की गई थी। फिर है, केंद्रीय बैंक द्वारा निम्न में से कौन सी साख नियंत्रण की परिमाणात्मक विधि है? तो इसके लिए आपका डी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी बैंक दर इसके लिए सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, सन उन्नीस सौ साठ इकसठ में गहन कृषि जिला कार्यक्रम के अंतर्गत कितने जिलों को समाहित किया गया है? तो क्वेश्चन नंबर अस्सी के लिए आपका ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी सात जिले इसके अंतर्गत शामिल किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, वर्तमान में राजस्थान में आर्थिक नियोजन के क्षेत्र में किस प्रणाली को अपनाया जा रहा है? तो इक्यासी के लिए आपको डी ऑप्शन है वो सही आंसर हो जाएगा, यानी जिला स्तरीय आर्थिक प्रणाली सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बयासी है, मनरेगा की तर्ज पर राजस्थान के शहरी निकायों की सीमा में रहने वाले परिवारों को वित्तीय सहयोग कौन सी योजना के अंतर्गत है वो लागू की गई है? तो इसके लिए दोस्तों जो आपका सी आंसर हो जाएगा बयासी के लिए वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जो इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना जैसे गांवों में मनरेगा वो आपकी योजना चल रही है, उसी के तर्ज पर शहरों के अंदर भी इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना है वो आपकी शुरू की गई है। क्वेश्चन नंबर तिरासी है कि राजस्थान के किस जिले में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया 2021 के न्यूनतम सर्वेक्षण में सीमेंट ग्रेनाइट ग्रेड लाइम स्टोन है के विशाल भंडार मिले। तो तिरासी के लिए आपका जो सी आंसर होगा बी, यानी जैसलमेर इसके लिए सी आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, इसके अंतर्गत आपको बताना है कि जैसे सुमेलित करना है, अजरक प्रिंट है वो आपकी कहाँ की है, फिर मोठड़ा हो जाएगा, जैसे मसूरिया है, मसूरिया कहाँ की हो जाएगी, मैथुन कोटा की हो जाएगी, यानी चार के अंतर्गत आपका ए ऑप्शन सही रहेगा। फिर हम बात करें ये आपका फर्स्ट के अंतर्गत आपका चार ऑप्शन सही रहेगा, यानी अजरक प्रिंट है वो बाड़मेर की आप मैच कर लीजिए, एक के अंतर्गत चार, तो एक के अंतर्गत चार आपके एक ही ऑप्शन में जो कि आपका सी, इसके लिए सी आंसर रह जाएगा, यानी कि चौरासी के लिए आपका सी नंबर ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आपका पिचासी है कि निम्नलिखित में से कौन सी सिंचाई परियोजना जिला है वो सही नहीं है। तो पिचासी के लिए आपका सी ऑप्शन सी रहेगा, यानी परवन जो लिफ्ट परियोजना है वो आपकी जयपुर से संबंधित है नहीं है। ये दोस्तों आपको कमेंट करके बताना है इसके लिए सही आंसर है वो क्या रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर छियासी है, भोर यानी बी एच ओ आर कार्यक्रम जो कि पुलिस आयुक्त जयपुर के द्वारा चलाया जा रहा है, इसका उद्देश्य क्या है? तो छियासी के लिए बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी भिक्षुकों का पुनर्वास, इसके लिए सी आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्तासी है कि मूंगफली के उत्पादन में राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? तो सत्तासी के लिए आपका ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी दूसरा स्थान सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है कि राजस्थान में संचालित सूखा संभाव्य क्षेत्र कार्यक्रम की वित्तीय व्यवस्था के लिए केंद्र और राज्य का कितना हिस्सा रखा गया है? तो अट्ठासी के लिए सी ऑप्शन सी रहेगा, यानी पिचहत्तर और पच्चीस का अनुपात सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नवासी है, काफ़ी बार रिपीट हुआ है कि राजस्थान में सीमेंट का प्रथम कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? तो लाखेरी बूंदी, इसके लिए सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नब्बे है कि निम्न में से कौन इंदिरा गांधी नहर परियोजना का लाभार्थी जिला नहीं है, यानी इन चार में से किसको इंदिरा गांधी नहर परियोजना का लाभ नहीं मिल रहा है? तो नब्बे के लिए ए ऑप्शन यानी पाली आपका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है कि हालों में खबरों में जो आपका परख है निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो दोस्तों एक मूल्यांकन की आपकी जो विधि है वो शिक्षा मंत्रालय द्वारा वो बताई गई है नई शिक्षा नीति के तहत, तो यानी कि यह आपकी शिक्षा से संबंधित है, इसका सही आंसर रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर दोस्तों बानवे है कि अडानी हाइब्रिड एनर्जी की सहायक कंपनी ने किस स्थान पर भारत का पहला पवन सौर हाइब्रिड पावर प्लांट स्थापित किया है? तो जैसलमेर आपका सही आंसर है रहेगा। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है वो हमें बताना है। तो इसके अंतर्गत पहला कथन दिया गया है कि 6 अगस्त 2022 को जगदीप धनखड़ ने भारत के चौदहवें उपराष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। ये व्यक्ति के अनुसार चौदह नंबर थे, ठीक है।
फिर इनका संबंध वो झुंझुनू जिले से है और राजस्थान से उपराष्ट्रपति बनने वाले दूसरे व्यक्ति है। और क्वेश्चन इसके अंदर थर्ड ऑप्शन हमें दिया गया है कि लोकसभा सांसद, राजस्थान विधानसभा के सदस्य और पश्चिम बंगाल के राज्यपाल भी रहे हैं और वर्तमान में दोनों सदनों के जो अध्यक्ष है वो राजस्थान से ही है। तो क्वेश्चन नंबर जो आपका तिरानवे है, इसके लिए आपका बी ऑप्शन सी रहेगा, यानी अगर हम पहले को छोड़ दें तो बाकी जो तीनों कथन है वो आपके सही है। ठीक है, ये दोस्तों राज्यसभा के अध्यक्ष हो गए जगदीप जी धनखड़ है और लोकसभा के अध्यक्ष हो गए ओम बिरला जी जो कि कोटा से संबंधित है, यानी दोनों जो अध्यक्ष है वो भी वर्तमान में राजस्थान से ही संबंधित है। नेक्स्ट हम बात करें क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, ये भी दोस्तों एसएससी का फेवरेट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट, कई बार आ चुका है। तो वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन है? तो इसके लिए जो सही आंसर रहेगा एंटोनियो गुटेरेस ही सही आंसर हो जाएगा और इनसे पहले थे बान की मून इसके लिए। तो यानी कि ये आपका क्वेश्चन नंबर चौरानवे के लिए ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पिचानवे कि सीमा सुरक्षा बल द्वारा जनवरी 2022 में राजस्थान की सीमा पर कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? तो ऑपरेशन शरद हुआ, इसके लिए सी आंसर रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर छियानवे, के के बिरला फाउंडेशन द्वारा बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार डॉक्टर माधव हाड़ा को प्रदान किया गया था। इनकी जो रचना है वो कौन सी थी? तो इनकी जो रचना थी वो थी पंचरंगी चोला, पंचरंगी चोला पहर सकीरी, इसके लिए सी आंसर हो जाएगा। यानी छियानवे के लिए आपका ए नंबर ऑप्शन है वो सही रहेगा। नेक्स्ट हम बात करें क्वेश्चन नंबर सत्तानवे कि निम्न में से किस रेलवे स्टेशन को हाल ही में प्लेटिनम ग्रीन रेलवे स्टेशन की रेटिंग है वो दी गई थी? तो सत्तानवे के लिए ए ऑप्शन सही रहेगा, यानी हैदराबाद सी आंसर रहेगा। फिर है क्वेश्चन नंबर अठानवे कि जनवरी 2023 में 108वें इंडियन साइंस कांग्रेस से आयोजित होगी, ये कहाँ पे होगी? तो अठानवे के लिए आपका डी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी नागपुर इसके लिए सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर निन्यानवे कि हाल ही में यानी 9 अप्रैल 2022 को राजस्थान के निम्नलिखित में से किस लोक संगीत कलाकार को संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो निन्यानवे के लिए आपका सी ऑप्शन सी रहेगा, यानी गाजी खां बरना इसके लिए सी आंसर रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर सौ है, फ्रेंच ओपन 2022 में महिला एकल की विजेता कौन है? तो क्वेश्चन नंबर सौ के लिए आपका ए ऑप्शन है वो सी आंसर रहेगा। नेक्स्ट हम बात करें दोस्तों, अभी आपके कंप्यूटर के क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 101 हमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से किस समूह में ग्राफिकल फाइल एक्सटेंशन है? तो क्वेश्चन नंबर 101 के लिए आपका डी ऑप्शन है वो सही आंसर रहेगा। फिर दोस्तों क्वेश्चन नंबर 102 के अंतर्गत हमें एक और दो स्तंभ दिए गए हैं।
और इनका मिलान करके वो हमें बताना है। जैसे इनमें से दोस्तों एक तो है आपका क्यू आर कोड, जैसे हम पेमेंट करते हैं तो वहाँ पे अपने क्यू आर कोड है वो स्कैन करते हैं ना, तो यानी कि क्यू आर कोड किसके लिए हो जाएंगे इनमें से, ऑनलाइन पेमेंट के लिए। फिर इसके अलावा जैसे अभी आपने एग्ज़ाम दिया था तो आप ओ एम आर शीट भरते हैं, तो ओ एम आर शीट किसके लिए भरते हैं, ऑब्जेक्टिव परीक्षा के लिए भरते हैं, ठीक है। इसी प्रकार इनको आपको बाकी को मिलाना है। तो क्वेश्चन नंबर 102 के लिए आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी बार कोड्स ए के लिए आपका कौन सा सी हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा, यानी बार कोड हो जाएंगे डिपार्टमेंट स्टोर के लेबल के लिए। फिर आपका बी के अंतर्गत ए हो जाएगा यानी ओ एम आर हो जाएगा वस्तुनिष्ठ परीक्षा के लिए। सी के अंतर्गत आपका चार हो जाएगा, सी है यानी एम आई सी आर, ये हो जाएंगे दोस्तों आपके बैंक के ऊपर जो बैंकों का चेक आता है उसके ऊपर एक नंबर लिखे रहते हैं तो वही होता है, ठीक है। फिर आपका मैंने क्यू आर कोड बता ही दिया है, ये किसके लिए हो जाएंगे, डिजिटल पेमेंट के लिए। और फिर आपका ओ सी आर है वो हो जाएंगे आपके छपे हुए पेज के एडिटेबल जो टेक्स्ट में रूपांतरण करते हैं उसके लिए, यानी ई के अंतर्गत आपका पाँच हो जाएगा। वीडियो को पॉज करके आराम से आप मैच कर लीजिए, ए ऑप्शन इसका सही है, उसी के अकॉर्डिंग आपको इनका मैच है वो करना है। क्वेश्चन नंबर 103 है कि एम एस वर्ड 2019 के संदर्भ में अंतिम परिवर्तन के स्थान पर किए जाने वाला स्ट्रोक है वो क्या है, तो शिफ्ट एफ प्लस फाइव एक सौ तीन के लिए आपका सी ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 104 है एम एस एक्सेल मैनुअल में से कौन सा सही फॉर्मूला है, तो 104 के लिए बी ऑप्शन आपका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 105 है कि एन टी एफ एस का मतलब यानी कि डैश से मतलब है फिर और उसे डैश द्वारा विकसित किया गया, तो इसका अर्थ क्या है और किसके द्वारा बनाया गया वो हमें बताना है। तो 105 के लिए आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम है और यह माइक्रोसॉफ्ट द्वारा बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर 106 है कि लाइफाई के बारे में कथनों पे आपको विचार करके वो बताना है। तो क्वेश्चन नंबर छः के लिए मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता रहा हूँ, तो इसके लिए आपका ऑप्शन जो डी है वो सही रहेगा, तो यानी कि इसके अकॉर्डिंग आपका सेकंड ऑप्शन सही है और आपका डी ऑप्शन है यानी चार नंबर ऑप्शन है वो सही रहेगा और इसके लिए जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन डी सही आंसर रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर 107 है कि जैव विविधता से संबंधित आपको जो सही कथन है वो बताने हैं। तो जैव विविधता के से संबंधित जो आपका सही कथन होगा तो 107 के अंदर ए ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी जो भूमध्य रेखा है वहाँ पे जैव विविधता सबसे अधिक है, तो भूमध्य रेखा की ओर जैव विविधता बढ़ती है, यह आपका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 108 है कि अल्प विराम के आकार के जो विषाणु यानी बैक्टीरिया होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, तो विब्रियो 108 के लिए सी ऑप्शन आपका सी आंसर रहेगा। फिर आपका दो शाखाओं वाले समांतर परिपथ का एक का प्रतिरोध है वो 12 है और दूसरे का 18 है, तो हमें जो दूसरे शाखा का प्रतिरोध है वो क्या रहेगा वो हमें बताना है। ठीक है, कुल प्रतिरोध हमें दिया गया बारह है और एक शाखा का अठारह, तो हमें दूसरी शाखा का प्रतिरोध है वो हमें बताना है। तो एक सौ नौ के लिए आपका बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी छत्तीस इसके लिए आपका सी आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ दस है कि यदि कोई वस्तु स्वतंत्र रूप से पृथ्वी पर गिरती है तो उसकी कुल ऊर्जा एक सौ दस के लिए सी ऑप्शन सही रहेगा, यानी कुल ऊर्जा उसकी स्थिर रहती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह के अंदर यहाँ पे आपको एक तरफ कॉलम फर्स्ट दिया गया है और कॉलम सेकंड दिया गया है और उनको आपको मैच करके बताना है, तो मैं डायरेक्ट आंसर बता रहा हूँ। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह के अंतर्गत आपका डी ऑप्शन सही है। वीडियो को आप पॉज करके आराम से इनको मिला सकते हैं। ये bleaching powder, baking soda, washing soda और सोडियम क्लोराइड से संबंधित आपके क्वेश्चन है वो पूछे गए। क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह है कि हमें बताना है कि समताप मंडल ओजोन के ह्रास के लिए कौन कौन सी गैस उत्तरदायित्व है। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह के लिए बी ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, यानी तीनों ही ये गैस इसके लिए उत्तरदायित्व हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि ओ टी ई सी का अर्थ क्या है। तो तेरह के लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी ओशन थर्मल एनर्जी कंजर्वेशन इसके लिए सी आंसर है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह है कि डैश बच्चों में सबसे बड़ा होता है, लेकिन यौवन की शुरुआत में के साथ ही यह सिकुड़ता जाता है और वसा द्वारा प्रतिस्थापित हो जाता है, यानी किस ग्रंथि की बात की जा रही है जो कि बचपन में बड़ी होती है और टाइम के साथ धीरे धीरे ग्रंथि है सिकुड़ती जाती है। तो ये दोस्तों आपके थाइमस ग्रंथि इसके लिए सी आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह है जो इसरो के बारे में हमें सही कथन का चयन करना है, तो मैं डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। बी ऑप्शन इसका सही रहेगा, यानी बी ऑप्शन के अकॉर्डिंग दो नंबर और तीन नंबर कथन दिए गए वो आपके सही आंसर रहेंगे। अब दोस्तों आपके मैथ के क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं। इस वीडियो के अंतर्गत तो मैं आपको सिर्फ इनके जो आंसर है वो बता रहा हूँ। एक नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत जो मैथ और रीजनिंग की है वो आपको क्वेश्चन सॉल्यूशन सहित एक अलग से वीडियो के अंदर प्रोवाइड करवा दूंगा पूरा सोल्व करके। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह है कि एक व्यापारी कुर्सी पर जो अंकित मूल्य है उसका बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत छूट देता है। यदि कुर्सी का मूल्य दो हज़ार रुपये है तो ग्राहक को कितना मूल्य है वो चुकाना पड़ेगा। तो एक सौ सोलह के लिए आपका डी ऑप्शन सही रहेगा, यानी चौदह सौ चालीस इसके लिए सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह है कि यदि हम शिक्षक को छोड़ दें तो चालीस छात्र और एक शिक्षक की कक्षा की औसत आयु से पाँच वर्ष मतलब पॉइंट पाँच वर्ष कम हो जाती है। यदि प्रारंभिक औसत आयु अट्ठारह वर्ष है तो शिक्षक की जो आयु है वो हमें निकालनी है। तो एक सौ सत्रह के लिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी अड़तीस वर्ष इसके लिए सी आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह है कि एक निश्चित राशि पर पाँच प्रतिशत की दर से दो वर्ष के लिए साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर पच्चीस है तो हमें राशि बतानी है। तो एक सौ अठारह के लिए सी ऑप्शन से हो जाएगा, यानी वो राशि हो जाएगी आपकी दस हज़ार। क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्नीस है कि दो उम्मीदवारों ने चुनाव लड़ा, उनमें से एक ने कुल डाले गए मतों का जो पैंसठ परसेंट मत प्राप्त किए और वह दो चार सौ बीस वोटों से जीत गया, यानी कि और इनमें से कोई भी मत है वो अमान्य घोषित नहीं किया गया। तो हमें डाले गए मतों की संख्या है वो बताना है। तो एक सौ उन्नीस के लिए आपका बी ऑप्शन सही रहेगा, यानी डाले गए मतों की संख्या कितनी हो जाएगी आपकी चौदह सौ, इसके लिए सही आंसर रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर बीस है, यदि ए की आय बी की आय से तीन बटा पाँच गुना है तथा बी की आय सी की आय से छः बटा पाँच गुना है तो सी की आय और ए की आय का जो हमें अनुपात है वो बताना है। तो एक सौ बीस के अंतर्गत आपका बी ऑप्शन सही रहेगा, यानी दो अनुपात एक इसके लिए सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्कीस के अंतर्गत दोस्तों आपको एक तरफ तो ये आकृति दी गई है और दूसरे में दर्पण की जो आकृति है वो बताना है। तो मैं डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। तो आपका जो 121 है इसके लिए आपका सी ऑप्शन सही रहेगा, ठीक है। तो 121 के अंतर्गत आपका सी ऑप्शन सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 122 है कि गुणवत्ता का जो एक तरफ तो हमें कथन दिए गए हैं और एक तरफ हमें निष्कर्ष दिए गए हैं कि गुणवत्ता का एक मूल्य टैग होता है। भारत शिक्षा के लिए बहुत सारा धन है वो आवंटित कर रहा है। निष्कर्ष है कि भारत में शिक्षा की गुणवत्ता जल्दी सुधार होगा और अकेले वित्त पोषण शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ा सकता है। तो इन कथन और निष्कर्षों में से हमें बताना है। तो 122 के लिए बी ऑप्शन से रहेगा कि यानी कि केवल और केवल निष्कर्ष ए है वो इसका अनुसरण करता है, बाकी नहीं करते हैं। 123 है, निम्नलिखित में से कौन सा आरेख पेड़, सागौन और सिलामेंडर के बीच में जो सही प्रतिनिधित्व करते हैं वो हमें बताना है। तो 123 के लिए बी ऑप्शन सही रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर चौबीस के अंतर्गत हमें यहाँ पे बताना है कि ये अनुपात ये है और समानुपात ये अनुपात आगे क्या होगा, यानी इनका और उनमें जो संबंध है वही नेक्स्ट में संबंध होगा। प्रश्नवाचक चिन्ह के अंतर्गत क्या आएगा वो हमें बताना है। तो आज तो दोस्तों मैं डायरेक्ट आपको आंसर बता रहा हूँ, किसी दिन मैं आपको पूरा सॉल्यूशन सहित बता दूंगा। तो 124 के अंतर्गत आपका ए ऑप्शन है वो इसके लिए सी आंसर रहेगा। फिर दोस्तों क्वेश्चन नंबर 125 है, आप वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़ लीजिए, मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। इसका जो आंसर रहेगा वो रहेगा यानी कि बिंदु सी और बी के जो बीच की दूरी रहेगी वो आपकी 10 मीटर रहेगी। तो 125 के लिए आपका सी आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 126 है कि संकेतीय भाषा में ट्रिपल का अर्थ आपको दिया गया कि D M O Q H S S है और उसी भाषा में विक्ट्री का अर्थ है वो क्या होगा। तो इन दोनों का संबंध निकाल के वही संबंध विक्ट्री का इस ऑप्शन से मिलेगा। तो 26 के लिए ए ऑप्शन आपका सी आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27 ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन है कि ए बी की बहन है, सी बी की माता है, डी सी का पिता है, ई डी की माता है, तो ए किस प्रकार डी से संबंधित है। तो 127 के लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी पुत्र इसके लिए सी आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि 21 पुरुषों की एक पंक्ति में मनीष को दाईं ओर चार स्थान सरकाया गया। अब वह बाईं छोर से बारहवें स्थान पर है तो पंक्ति में दाईं छोर से उसका पूर्व में स्थान क्या था? तो 128 के लिए ये ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी पहले इसका स्थान चौदह था। हमें बोला गया कि इन ऑप्शन में से कौन सा गलत है, यानी कि चौदह उनचालीस, चौरासी, एक सौ पचपन, दो सौ साठ दिया गया। इनमें से कौन सी संख्या वो गलत आई है इनमें से? तो एक सौ उनतीस के लिए डी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी 260 अंक है वो यहाँ पे गलत में दिया गया। फिर दोस्तों यहाँ पे आपको त्रिभुजों की कैलकुलेशन करनी है। तो 130 के अंतर्गत मैं पहले बता दूं इसके अंदर 16 त्रिभुज है, यानी 130 के लिए ए ऑप्शन आपका सही रहेगा। अब दोस्तों 10 क्वेश्चन आपके हिंदी के हैं और जो नेक्स्ट आपके 10 क्वेश्चन रहेंगे वो आपके इंग्लिश से संबंधित है। तो सबसे पहले हम हिंदी वाला डिस्कस कर लेते हैं कि अयादि स्वर संधि से संबंधित आपका जो क्वेश्चन है, एक ऑप्शन है वो गलत दिया गया है, वो ऑप्शन कौन सा है? तो 131 के लिए बी ऑप्शन है वो सही रहेगा, यानी कि जो विधायक है वो क्या होता है, इसके ऊपर दो मात्रा आती है, ध्येय के ऊपर क्या होती है, विधायक के अगर संधि से करते हैं तो ये होता है विधेय धन अक होता है, ठीक है। तो यानी यहाँ पे दो मात्रा आनी थी, एक की मात्रा दी गई है, तो ये आपका गलत हो जाएगा अयादि संधि से संबंधित है। तो 131 के अंतर्गत आपका बी ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 132 है कि इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है वो हमें बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 132 के लिए आपका ए ऑप्शन सही रहेगा, यानी सह सह जो संघर्षहीन है ये आपका गलत आंसर रहेगा। फिर क्वेश्चन नंबर 133 है कि नाटक के अंत में प्रयुक्त जो मांगलिक पद होता है के लिए सार्थक शब्द आपका क्या रहेगा? तो 133 के लिए सी ऑप्शन सी रहेगा, यानी भरतवा केस के लिए सी आंसर रहेगा। 134 है कि निम्न में से किस ऑप्शन के अंतर्गत सभी उपसर्ग और प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो 134 के लिए आपका बी ऑप्शन से रहेगा, जिसमें सभी में आपका प्रत्यय भी है और उपसर्ग भी है। क्वेश्चन नंबर 135 है कि इसमें से आपको एक शुद्ध वाक्य है उसका चयन करना है। तो क्वेश्चन नंबर 35 के लिए सी ऑप्शन सही है, उसने मेरे शब्दों पे ध्यान नहीं दिया, यह आपका वाक्य सही है। क्वेश्चन नंबर 36 है कि एलोकेशन है, इसका हिंदी में परिभाषिक शब्द कौन सा होगा? तो क्वेश्चन नंबर 136 के लिए बी ऑप्शन सी है, यानी नियतन इसके लिए सी आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस है कि किस ऑप्शन में तत्पुरुष समास का प्रयोग नहीं हुआ है? तो एक सौ सैंतीस के लिए बी ऑप्शन सही रहेगा, अंधविश्वास इसके लिए सही आंसर है। नेक्स्ट आपको बताना है कि विलोम शब्द की दृष्टि से सही ऑप्शन कौन सा है, जिसमें आपको सभी विलोम दिए गए वो आपको बताना है। तो 138 के लिए आपका बी ऑप्शन है वो आपका सही आंसर है।
रहेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस है कि इसमें से असंगत कौन सा ऑप्शन है वो आपको बताना है। तो उनचालीस के लिए आपका सी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी माताजी प्रतिदिन बाग में जाते हैं, इसमें रंजक क्रिया है, ये आपका इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 140 है, निम्न में से कौन सा संज्ञा शब्द से निर्मित विशेषण नहीं है? ठीक है, यानी कि ये चारों विशेषण दिए गए इनमें से कौन सा संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है वो बताना है। तो चिंतन इसके लिए सही आंसर रहेगा, यानी 140 के लिए बी ऑप्शन सही रहेगा। ये दोस्तों आपके 10 क्वेश्चन है वो हिंदी के हो गए। नेक्स्ट आपके 10 क्वेश्चन इंग्लिश के हैं। तो पहले आपको एक पैसेज दिया गया है, वीडियो को पॉज करके आपको पैसेज को पूरा ध्यान पूर्वक पढ़ना है, उसके बाद में आपको आगे के जो आंसर है वो देने हैं। सबसे पहले हमें एक सिनोनिम पूछा गया है जो कि स्टीफेल्ड है, इसका आपको सिनोनिम बताना है। तो एक सौ इकतालीस के लिए ए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी सरप्रेस्ड इसके लिए सही आंसर रहेगा। फिर आपको क्वेश्चन नंबर 142 में एंटोनिम क्यूरियोसिटी का एंटोनिम बताना है, विलोम अर्थ बताना है, तो इसके लिए बी ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी अपैथी इसके लिए सी आंसर रहेगा। फिर हमें बोला गया कि सम the children for, तो ये एडोलेसेंस एंड एडल्टहुड इसके लिए बी ऑप्शन एक सौ तैंतालीस के लिए सही रहेगा। फिर एक वाक्य दिया गया इंग्लिश इसको हिंदी में ट्रांसलेट करना है कि mom could you put my bag inside the, could you books inside the bag, तो इसके लिए सी ऑप्शन सी रहेगा, माँ क्या आप मेरी किताबें बैग में रख सकते हो, इसके लिए सी आंसर है सही रहेगा। फिर दोस्तों हमें दिया गया है कि which of the following is are correct sentence regarding the letter writing, यानी कि लेटर राइटिंग से संबंधित इनमें से जो कथन दिए गए वो कौन सा सही रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर 145 के लिए जो आपका सी आंसर रहेगा, ये जो आपका सी ऑप्शन दिया गया है कि right format of the writing date है in the all format formal letter है, ये आपकी इस प्रकार लिखी जाती है इसकी जगह, ठीक है। तो यानी 145 के लिए सी सही रहेगा। सी के अंतर्गत यही आपका दिया गया है कि only third is correct answer for 145, तो यानी 145 के लिए आपका सी ऑप्शन सही रहेगा। फिर आपको बोला गया है कि वन वर्ड बताना है 146 के लिए कि एक large number of fish swimming together, यानी जो बहुत सारी मछलियों का एक साथ जो तैरती है उनके झुंड को हम क्या बोलते हैं, तो सोल इसके लिए ए नंबर ऑप्शन सी आंसर है रहेगा। फिर दोस्तों आपको एक ईडियम या फ्रेज दी गई है कि I am going to stay home because I am feeling under the weather today, तो यानी कि अगर कोई बीमार होता है तो वो बोलता है कि मैं अंडर द वेदर हूँ, यानी कि सिक, इसके लिए सी आंसर रहेगा। तो यानी एक सौ सैंतालीस के लिए डी ऑप्शन आपका सी आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास है, the teacher said To the student take back your books, इसको हमें इनडायरेक्ट स्पीच के अंतर्गत बदलना है। तो एक सौ उनचास के लिए बी ऑप्शन आपका सही आंसर है रहेगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेकंड लास्ट क्वेश्चन है कि fill in the space in the given sentence chosen correct answer for the given option. इनमें से हमें आपको जो सही आंसर है वो बताना है। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास के लिए आपका बी ऑप्शन सही रहेगा, यानी पहले ऑप्शन के अंतर्गत द आएगा और फिर आपका ए आएगा, तो इसके लिए बी ऑप्शन सही रहेगा। अब दोस्तों आपका लास्ट क्वेश्चन है जो कि आपको पैसिव में आपको चेंज करके बताना है कि दे मेड मी लाफ। यहाँ पे दोस्तों आपका जो पास्ट है सिंपल टेंस है वो आपका प्रयोग किया गया है मेड, यानी मेक की जो सेकंड फॉर्म है यह आपका पास्ट कॉन्टिन्यूस में आएगा, तो यानी यहाँ पे वॉज वर का प्रयोग होगा, तो वॉज वर का तीनों में प्रयोग है, तो यानी ये सेंटेंस तो आपका गलत हो जाएगा। मी का दोस्तों सब्जेक्टिव केस होता है आई, तो यानी इन दोनों में से होगा, ठीक है। और आगे नेक्स्ट हम बात करें तो आई के साथ वो जाता है या वर आता है, तो आई के साथ वो जाएगा, तो यानी यही ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, तो यानी 150 के लिए आपका सी ऑप्शन सही रहेगा। दोस्तों मैं क्वेश्चन आपको डिटेल बता सकता था, लेकिन जो टाइम की शॉर्टेज है, वीडियो को मैंने आपको डायरेक्ट आंसर बताया तो भी आपका लगभग ये आपका 40 से 50 मिनट का वीडियो बन जाता है, तो इससे ज़्यादा वीडियो लंबा न हो, तो इसके लिए मैं आपको डायरेक्ट आपकी ऑफिशियल आंसर की से सहित ऑफिशियल आंसर की में जो भी आंसर माना गया वो मैंने आपको वीडियो के अंतर्गत बताया है। वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो आप लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। जय हिंद, जय भारत।